तो किस तरीके से आप Grok 3 AI का यूज़ कर कर एक URL shortener website को क्रिएट कर कर मनी मेक कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको इस website के ऊपर आना है जिसका नाम है infinity free dot com. Infinity free dot com basically एक होस्टिंग की website है जिसके ऊपर आप अपनी website को होस्ट कर सकते हैं, ऐप्स को होस्ट कर सकते हैं, इवन आप यहाँ पर अपने कोड्स को होस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस website के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। और अकाउंट क्रिएट करना है कोई बड़ी बात नहीं है, सिंपली आपको इसके होम पेज के ऊपर जाना है, रजिस्टर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डालना है, पासवर्ड डालना है, पासवर्ड को कंफर्म करना है, टर्म ऑफ सर्विसेज को यहाँ पर आपको चूज़ करना है, साइन अप इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ईमेल आएगा जहां पर आपको अकाउंट वेरीफाई करने के लिए कहा जाएगा। तो आपको वहां पर अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है और infinity free dot com के ऊपर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों, जैसे ही आपका अकाउंट यहाँ पर क्रिएट होगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको प्लान सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। तो आपको यहाँ पर जीरो डॉलर के प्लान को सिलेक्ट कर लेना है, देन क्रिएट नाउ इसके ऊपर क्लिक कर देना। अब आपके सामने अगेन एक न्यू पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना डोमेन नेम चूज़ करना है जिसको बेसिकली आप यहाँ पर यूज़ करना चाहते हैं, जिसके ऊपर आप अपनी website या फिर ऐप को होस्ट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर urlshortener की website बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं नेम दे दूंगा urlshortener, इस प्रकार से मैं यहाँ पर नेम दे दिया है। अब चेक अवेलेबिलिटी इसके ऊपर क्लिक करूँगा और चेक करूँगा क्या नेम यहाँ पर अवेलेबल है या नहीं है। तो यहाँ पर मैं एस लगा देता हूँ। चेक अवेलेबिलिटी इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर ये यूआरएल अवेलेबल है। अब इसका हमें यूज़ करना है। अब मैं यहाँ से इसके यूआरएल को कॉपी कर लूँगा, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, अब आपको एक प्रॉम्प्ट क्रिएट करना है जिसका लिंक मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड कर दूंगा। मीन्स मैं आपको यहाँ पर ये प्रॉम्प्ट अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा, तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें। तो यहाँ पर मैंने प्रॉम्प्ट क्रिएट कर रखा है। अब आपको बेसिकली यहाँ पर क्या करना है, जहाँ पर इस website का नेम, जैसे कि यहाँ पर मैंने website का नेम दे रखा है, यहाँ पर आपको अपनी website से इसको रिप्लेस कर देना है जो कि मैंने यहाँ से कॉपी किया था। इसको मैं यहाँ पर इससे रिप्लेस कर दूंगा एंड यहाँ पर आपको दूसरा नेम भी दिखाई दे रहा होगा, इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से रिप्लेस कर दूंगा। एंड यहाँ पर आपको तीसरा भी दिखाई दे रहा होगा, पहले मैं इसको अंडू कर देता हूँ। एच टी टी पी मुझे यहाँ पर रखना है, इतना पार्ट मुझे रिप्लेस करना है। ओके, तो इतना पार्ट मैंने इसको रिप्लेस कर दिया है। ओके, इसके अंदर भी मुझे इतना ही पार्ट रिप्लेस करना है, तो इसको मैंने यहाँ पर कर दिया। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपना प्रॉम्प्ट बना लिया है। तो प्रॉम्प्ट का जो कंटेंट है मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड कर दूंगा, तो मेक श्योर आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। अब आपको यहाँ से इस प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको इस एआई टूल के ऊपर आना है जिसका नाम है Grok dot com. Grok dot com basically एक एआई टूल है, जिस तरीके से आपका चैट जीपीटी है, कोआन है, deepseek है, उसी प्रकार से यहाँ पर ग्रोक डॉट कॉम भी है। ये बेसिकली ट्विटर का ही एक प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से आप यहाँ पर ऑसम ऑसम कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं, लाइक कोडिंग क्रिएट कर सकते हैं, इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं, वीडियोस क्रिएट कर सकते हैं, अच्छे अच्छे आर्टिकल्स भी क्रिएट कर सकते हैं। तो सिंपली आपको इस website के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अब आपको यहाँ पर अपनी प्रॉम्प्ट को कॉपी एंड पेस्ट करना है, देन सेंड इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब ग्रोक यहाँ पर अपना काम करना स्टार्ट कर देगा, आपकी प्रॉम्प्ट को एनालाइज करेगा और बेहतरीन सा कंटेंट मीन्स बेहतरीन से कोड्स आपको यहाँ पर बना कर दे देगा, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो इसने हमारे कोड्स यहाँ पर इस तरीके से बनाने स्टार्ट कर दिए। तो यहाँ पर इसने बहुत सारे कोड्स बना दिए हैं जिनका यूज़ कर कर मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर मैं अपने urlshortener की website को क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पर इसने कम से कम आठ या नौ कोड्स क्रिएट किए होंगे। तो यहाँ पर इसने आठ कोड्स क्रिएट किए हैं। अब इन्हीं का यूज़ कर कर मैं यहाँ पर अपनी website बनाने वाला हूँ। तो website बनाने के लिए पहले मुझे यहाँ पर इन कोड्स को यूज़ करना पड़ेगा। तो कोड्स को पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा, टेक्स्ट फॉर्मेट के रूप में यहाँ पर सेव करने वाला हूँ। तो उसके लिए हम यहाँ पर किसका यूज़ करेंगे, नोटपैड का। तो सिंपली आपको जाना है होम पेज के ऊपर, देन आपको यहाँ पर राइट क्लिक करना है, न्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, फोल्डर इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके अंदर हम अपने कोड्स को सेव करेंगे। तो मैं इसका नाम यहाँ पर रख दूंगा urlshortener। इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसका नेम रख दिया है। अब मैं इसको यहाँ पर ओपन कर लूँगा, देन मिडिल में सेट करूँगा, अब राइट क्लिक करूँगा, देन अगेन न्यू इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम टेक्स्ट डॉक्यूमेंट इसको चूज़ कर लेंगे। अगेन हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड इसको हम यहाँ पर इस तरीके से ओपन कर लेंगे और इसी के ऊपर हम अपने कोड्स को सेव करने वाले हैं। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं अपने पहले कोड को कॉपी कर लूँगा जो कि क्या है dot dot S T X S. इसको यहाँ से हम कॉपी करेंगे, अगेन इसके ऊपर आएंगे, कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। अब आपको यहाँ पर आना है, फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको आना है, यहाँ से आपको डॉट एस टी एक्सेस इसको कॉपी कर लेना है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक मैं इसको कॉपी कर लूँगा इस प्रकार से। अगेन यहाँ पर आएंगे, यहाँ से हम ऑल फाइल्स इसको चूज़ कर लेंगे, यहाँ पर हम इसको कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे एंड देखना कोई भी आपका यहाँ पर स्पेस अवेलेबल नहीं होना चाहिए, ठीक है। देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
अगेन हम इसके ऊपर आएंगे, यहाँ से हम D B dot P S P H P इसको कॉपी करने वाले हैं, इसको हम कॉपी कर लेंगे। अगेन यहाँ पर आएंगे, कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, फाइल इसके ऊपर क्लिक करेंगे, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अगेन इसके ऊपर आएंगे, यहाँ से हम इसको इस तरीके से कॉपी कर लेंगे। ओके, अगेन यहाँ पर आएंगे, कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, देखें कोई स्पेस अवेलेबल है कि नहीं है, उसको हम चेक करेंगे, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद अगेन आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको इस कोड को कॉपी कर लेना है, इसको मैं कॉपी करूँगा एंड अगेन यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा, फाइल इसके ऊपर क्लिक करेंगे, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से हम इसको कॉपी कर लेंगे इस तरीके से। ओके, एंड इसको हम यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर अपने आठों कोड को कॉपी करना है और टेक्स्ट डॉक्यूमेंट के रूप में यहाँ पर उसको सेव कर लेना है। तो अगेन फाइल इसके ऊपर क्लिक करूँगा, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड अगेन यहाँ पर आएंगे, यहाँ से हम रीडायरेक्ट पी एच पी इसको कॉपी कर लेंगे इस तरीके से एंड यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पर मुझे सारे कोड्स को कॉपी एंड पेस्ट करना है, थोड़ा सा टाइम यहाँ पर लगेगा, तो पेशेंस बनाकर रखना है आपको, ताकि आप यहाँ पर ऑसम कंटेंट को सीख सकें। तो अगेन सेव एज के ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लूँगा। देखना जो मैं स्टेप यहाँ पर फॉलो कर रहा हूँ, सारे स्टेप आपको यहाँ पर इसी तरीके से ही फॉलो करना है, तभी आपको यहाँ पर अच्छी website बनकर मिलेगी। ओके, तो मैं यहाँ से इसको भी कॉपी कर लूँगा एंड इसको भी मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा एंड यहाँ से मैं इसका जो नेम है उसको कॉपी कर लूँगा इस तरीके से। अगेन यहाँ पर जाएंगे, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करेंगे, कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब दो कोड्स और मेरे बचे हैं, उनको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर रिप्लेस कर दूँगा। यहाँ से अगेन इसका नेम कॉपी कर लेंगे इस तरीके से। अगेन यहाँ पर आएंगे, फाइल इसके ऊपर क्लिक करेंगे, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करेंगे, कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब लास्ट कोड मेरा यहाँ पर बचा है जो कि है डाटाबेस स्ट्रक्चर, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करूँगा। फाइल इस पर क्लिक करेंगे, सेव एज इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगेन यहाँ पर आएंगे, यहाँ से डी बी एस क्यू एल इसको कॉपी कर लेंगे इस तरीके से एंड इसको कॉपी एंड पेस्ट करेंगे, सेव इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपने सारे कोड्स को सेव कर लिया है जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पर अपनी website के प्रीव्यू देखते हैं तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यू कैन सी हमारी website कुछ इस प्रकार से बनकर रेडी हो चुकी है। तो इस प्रकार से हमारी website यहाँ पर बन जाएगी। ओके, अब नाउ मुझे यहाँ पर क्या करना है, नाउ मुझे यहाँ पर अपने कोड को होस्ट करना है। तो कोड को होस्ट करने के लिए हम यहाँ पर अगेन इसी का यूज़ करने वाले हैं। इसके ऊपर हम आएंगे, यहाँ से आपको आई अप्रूव इसको चूज़ कर लेना है, क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
अब आपका इस website के ऊपर अकाउंट बनना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आपका यहाँ पर होस्टिंग अकाउंट बन जाएगा, देन उसके बाद हम यहाँ पर अपनी website को होस्ट करेंगे। ओके, तो यहाँ पर एक बार हमारा अकाउंट बन जाए, देन उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी website को प्रॉपरली होस्ट कर देंगे। अब प्रॉपरली कैसे होस्ट करना है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। थोड़ा सा टाइम आपको यहाँ पर देना पड़ेगा और आप यहाँ पर बढ़िया कंटेंट सीख पाएंगे। ओके, तो थोड़ा सा समय हम यहाँ पर दे देते हैं एंड हमारे सामने हमारा अकाउंट क्रिएट हो जाएगा जिसके ऊपर हम अपनी website को होस्ट कर देंगे। ओके, तो थोड़ा सा टाइम यहाँ पर लग रहा है क्योंकि होस्टिंग अकाउंट को सेटअप होने में थोड़ा सा समय लगता है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा और आपके सामने औसम कंटेंट आ जाएगा। और हम यहाँ पर अपनी website को ग्रोक के माध्यम से क्रिएट कर रहे हैं। बहुत ही औसम टूल है। पहले मैं आपको बताया जैसे कि आपका deepseek है या क्वान है, इनको पावरफुल टूल माना जाता था, पर ग्रोक इससे भी तगड़ा टूल है। अगर आप इसका यूज़ करेंगे तो बहुत ही तगड़ी तगड़ी चीज़ आप यहाँ पर बना सकते हैं। इसके ऊपर मैं बहुत सारे वीडियोस लेके आने वाला हूँ, तो मेक श्योर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको Grok, deepseek, क्वान और जितने भी एआई टूल्स हैं उससे रिलेटेड अच्छे अच्छे कंटेंट्स मिल सकें। थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, होस्टिंग अकाउंट को सेटअप होने में थोड़ा टाइम लगता है एंड हमारा यहाँ पर होस्टिंग अकाउंट सेटअप हो चुका है। अब आपको यहाँ पर अपनी website को होस्ट करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर आना है फाइल मैनेजर, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड अब आपको यहाँ पर आना है एच टी डॉक्स, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे अगेन आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर सारे कंटेंट को कॉपी एंड पेस्ट करना है, तो इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। तो यहाँ पर ये कॉपी एंड पेस्ट हो चुका है। अगेन यहाँ पर जाएंगे एंड यहाँ से हम डीबी वाली फाइल है इसको कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। ठीक है, दूसरी वाली डीबी वाली फाइल को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। उसके बाद हमें अगेन इसके ऊपर क्लिक करना है इस तरीके से। यहाँ से मैं इंडेक्स को वाले जो फाइल है उसको यहाँ पर होस्ट कर दूंगा। ठीक है, अब मुझे यहाँ पर इन फाइल्स को होस्ट करना है, तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, तीन चार को एक साथ कॉपी कर लेता हूँ। ओके, तो पहले मैं तीन या चार फाइल्स हैं इनको एक साथ कॉपी कर लूँगा। तीन फाइल मैंने कॉपी कर ली है एंड इस तरीके से यहाँ पर ड्रॉप कर दूंगा एंड तीनों फाइल्स यहाँ पर ड्रॉप हो चुकी हैं। ओके, अब मुझे यहाँ पर लास्ट की दो फाइल्स को भी ड्रॉप करना है, तो इनको मैं कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉप कर देता हूँ। तो मेरी लास्ट की दो फाइल्स भी यहाँ पर ड्रॉप हो चुकी हैं। ओके, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपनी फाइल्स को ड्रॉप कर देना है। अब आपको यहाँ पर आना है डी बी एस क्यू एल, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। देन आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको इसको एडिट वगैरह भी करना है। ठीक है, तो मैं D B, uh, P H P इस पर क्लिक करूँगा, एडिट इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपको नेम वगैरह चेंज कर देना है। जो भी इसका यहाँ पर नेम वगैरह है वो आपको यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा।
ओके, तो यहाँ पर मैं इसके नेम वगैरह को चेंज करने वाला हूँ। नाउ अब आपको यहाँ पर इन सभी को रिप्लेस करना है। तो रिप्लेस करने के लिए अगेन आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको माई स्क्यूएल डाटाबेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा क्रिएट डाटाबेस का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपने डाटाबेस का नेम दे देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ URL short short shorts डाल देता हूँ। देन क्रिएट डाटाबेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपका डाटाबेस यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो कुछ ही सेकंड का टाइम यहाँ पर स्पेंड होगा एंड बेहतरीन सा डाटाबेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, डाटाबेस की सारी इन्फॉर्मेशन को इस इन्फॉर्मेशन से रिप्लेस कर देना है। जैसे कि पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलता है होस्ट का, तो आपको यहाँ पर जाना है एंड यहाँ पर आपको होस्ट नेम को ढूंढना है। तो होस्ट नेम मेरा क्या है, यहाँ पर ये वाला है, तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं इस तरीके से यहाँ पर इससे रिप्लेस कर दूंगा इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से रिप्लेस कर देना है। अब डीबी नेम को देखना है, तो डीबी नेम यहाँ पर क्या है, डाटाबेस नेम मुझे यहाँ पर चेंज करना है। तो जैसे कि यहाँ पर यूज़र नेम ये वाला है, तो इससे मैं इसको चेंज कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैं जाऊँगा एंड यूज़र नेम जो ये वाला पार्ट है यूज़र नेम का, यहाँ से मैं इसको इस तरीके से रिप्लेस कर दूंगा। यहाँ पर आपको पासवर्ड का ऑप्शन नज़र आएगा, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको पासवर्ड को कॉपी कर लेना है इस तरीके से एंड इसको आपको यहाँ पर पासवर्ड से रिप्लेस कर देना है इस तरीके से। ठीक है, पासवर्ड से रिप्लेस कर देना है। एंड डाटाबेस नेम में हम यहाँ पर इस नेम का यूज़ करने वाले हैं। डाटाबेस नेम यही हमारा, इसको हम कॉपी करेंगे एंड इसको हम इस तरीके से इससे रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, इस तरीके से आपको इसको रिप्लेस कर देना है। देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इतना काम आपको यहाँ पर कर देना है। अब लास्ट स्टेप भी आपको यहाँ पर कंप्लीट कर देना है। तो लास्ट स्टेप में आपको यहाँ पर क्या करना है, होम इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अगेन आपके सामने न्यू पेज आएगा, माई स्कूल डाटाबेस इसके ऊपर अगेन आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर P H P my admin इसका ऑप्शन नजर आएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अगेन आपके सामने न्यू पेज आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर इंपोर्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है, चूज फाइल इसके ऊपर क्लिक करना है एंड जहाँ पर भी आपने अपनी फाइल को सेव कर रखा है, जैसे कि मैंने यहाँ पर सेव कर रखा है, यहाँ से आपको अपनी फाइल को ओपन कर लेना है। देन उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, गो इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी फाइल को रन कर देंगे जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब आपको स्ट्रक्चर इसके ऊपर क्लिक कर देना है, चेक ऑल इसके ऊपर क्लिक कर देना है। दैट्स इट, आपका काम यहाँ पर इस तरीके से बन जाएगा। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ पर अपनी फाइल को अच्छे से क्रिएट कर लेना है। अब लास्ट स्टेप में अगेन आपको यहाँ पर आना है, होम इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपकी website का एड्रेस दिखाई देगा। अब आपको इसको कॉपी कर लेना है एंड आपको चेक करना है क्या website यहाँ पर रन कर रही है या नहीं कर रही है। तो कुछ इस तरीके से आपकी website यहाँ पर बनकर रेडी हो जाएगी। अब आप इसको यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब आपको अपनी website को कैसे monetize करना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो website को monetize करने के लिए आप यहाँ पर एड्स नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर Adsterra का यूज़ कर सकते हैं। सिंपली आपको Adsterra के ऊपर जाना है, अपना अकाउंट क्रिएट करना है, ऐड website इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी website को ऐड कर देना है, website का एड्रेस डाल देना है, कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है, then add इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपनी एड यूनिट को जनरेट कर लेना है। जैसे कि मान लो मैंने पर बहुत सारी एड यूनिट जनरेट कर रखी है, तो यहाँ से आपको अपनी एड यूनिट को जनरेट करना है, गेट कोड इसके ऊपर क्लिक करना है, कोड को कॉपी कर लेना है। इसके बाद अगेन आपको जाना है फाइल मैनेजर के ऊपर। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा फाइल मैनेजर का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको एच टी डॉक्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है, इंडेक्स एच टी एम एल इसके ऊपर क्लिक करना है, देन यहाँ पर आपको एडिट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपके सामने आपका कोड्स आ जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर आना है, कंटेनर इसके ऊपर, ऊपर क्लिक कर देना है। इसके नीचे आपको अपने कोड्स को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, देन सेव इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने कोड को सेव कर देना है। अब मैं यहाँ पर चेक करूँगा, कोड यहाँ पर दिखाई दे रहा है यानी दिखाई दे रहा है, मीन्स यहाँ पर आपकी ऐड दिखाई दे रही है या नहीं दिखाई दे रही है। तो इस प्रकार से आप अपनी website के अंदर ऐड ऐड कर सकते हैं जो कि यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आपको अपनी website क्रिएट करना है, ऐड वगैरह ऐड कर देना है, इसको प्रमोट करना है, ट्रैफिक लेके आना है और Adsterra के माध्यम से आप यहाँ पर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर अपनी URL shortener की website को क्रिएट कर सकते हैं और इसको monetize कर कर आप यहाँ पर अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वो भी आपको समझ में आएगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का औसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।